दोस्तों नमस्कार, Khunga Academy के YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे मेरठ एआरओ की जो आगामी भर्ती है उसके बारे में। दोस्तों मेरठ एआरओ की जो भर्ती है वो 12 से 31 मई के बीच Chaudhary Charan Singh stadium Muzaffarnagar Uttar Pradesh में कंडक्ट की जाएगी। ये 12 से 31 मई भर्ती की डेट है, यानी इस डेट पर आपका फिजिकल टेस्ट और मेडिकल टेस्ट लिया जाएगा। भर्ती का जो Online registration है वो अभी एक्टिव है, 13 मार्च से शुरू हुआ था और ये लास्ट डेट इसकी 26 अप्रैल है। यानी जो भी युवा Army जीडी, क्लर्क, टेक्निकल या ट्रेडमैन में अप्लाई करना चाहते हैं वो 13 मार्च से 26 अप्रैल के बीच join Indian army dot N I C dot in की वेबसाइट पर जाके आवेदन कर सकते हैं। मैं अब आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ। ये दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो join Indian army dot N I C dot in की वेबसाइट पे जारी हुआ है। इसमें आप देख सकते हैं एआरओ मेरठ की भर्ती Chaudhary Charan Singh स्टेडियम Muzaffarnagar में होगी 12 मई से 31 मई। अब इसमें बात करते हैं कौन कौन से ज़िले भाग लेंगे। मेरठ एआरओ की भर्ती दो बार होती है, कुछ राज्य कुछ डिस्ट्रिक्ट जो है वो पहले भर्ती होते हैं, उसके बाद दूसरे जो बचे हुए डिस्ट्रिक्ट हैं उनकी भर्ती की जाती है। तो ये भर्ती है Saharanpur, Shamli, Muzaffarnagar, Bijnor, Amroha, Rampur, Moradabad, Bulandshahar, GautamBudh Nagar, Baghpat, Ghaziabad, मेरठ और हापुड़ के लिए। यानी ये सारे ज़िले इस भर्ती में भाग लेंगे। तेरह मई से बारह मई से इकतीस मई भर्ती है। आवेदन जो है तेरह मार्च से छब्बीस अप्रैल के बीच। अब बात करते हैं भर्ती किस ट्रेड के लिए है। पहली ट्रेड है soldier general duty. General duty का भर्ती जो है साढ़े सत्रह से इक्कीस साल के युवा देख सकते हैं। यानी जिस बच्चे का जन्म एक अक्टूबर 2000 के बाद और एक अप्रैल 2004 के बीच में हुआ है वो युवा ये भर्ती देख सकता है। इस भर्ती में हाइट 170 सेंटीमीटर जीडी के लिए और चेस्ट 77 सेंटीमीटर हो, 5 सेंटीमीटर फूलनी चाहिए। दसवीं पास युवा जिनके 45% नंबर हैं ये भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। टेक्निकल में एज साढ़े सत्रह से तेईस, एक अक्टूबर उन्नीस सौ अठानवे से एक अप्रैल 2004 के बीच जिसका जन्म हुआ है, और बारहवीं क्लास में जिसके पास पीसीएम सब्जेक्ट है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स, और पचास प्रतिशत नंबर अगर है तो आप इस भर्ती में भाग ले सकते हैं। नर्सिंग असिस्टेंट में साढ़े सत्रह से तेईस एज, पीसीबी सब्जेक्ट जरूरी है, यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, साथ में इंग्लिश, और बारहवीं क्लास में पचास प्रतिशत नंबर हों।
क्लर्क के लिए साढ़े सत्रह से तेईस उम्र है, हाइट एक सौ बासठ सेंटीमीटर, बारहवीं क्लास फर्स्ट डिवीज़न यानी साठ प्रतिशत से पास हो, लेकिन बारहवीं में इंग्लिश के साथ मैथमेटिक्स, अकाउंटेंसी या बुक कीपिंग में से कोई एक सब्जेक्ट अनिवार्य है और किसी भी सब्जेक्ट में पचास नंबर से कम ना हो। ट्रेडमैन दसवीं पास ट्रेडमैन जो है वो साढ़े सत्रह से तेईस और जो ट्रेड है टेंथ की वो शेफ, ड्रेसर, वॉशरमैन और स्टीवर्ड। फिर कुछ आठवीं पास ट्रेड्स हैं साढ़े सत्रह से तेईस एज। आठवीं पास के लिए हाउस कीपर और मेस कीपर की जो पोस्ट है उन पे रिक्रूटमेंट किया जाएगा। अब जो हाइट में छूट है वो कुछ कैटेगरीज के लिए हैं, जैसे जो फौजी के बेटे हैं, son of serviceman, son of ex serviceman या सन ऑफ विडो और वार विडो, उनको हाइट में दो सेंटीमीटर, चेस्ट में एक सेंटीमीटर और वेट में दो केजी का छूट मिलता है। ऐसे ही जो खिलाड़ी हैं जो कि नेशनल या स्टेट लेवल पे खेले हैं उनको भी हाइट में दो सेंटीमीटर, चेस्ट में तीन सेंटीमीटर और वजन में पाँच किलोग्राम तक की छूट दी जाएगी। फिर बात करते हैं सिलेक्शन क्राइटेरिया। सबसे पहले आपकी रनिंग कराई जाएगी सोलह सौ मीटर की, जो कि आपको दो ग्रुप में करनी है, जीडी या ट्रेडमैन के लिए। फर्स्ट ग्रुप और सेकंड ग्रुप। साढ़े पाँच मिनट से पहले वाला फर्स्ट ग्रुप और साढ़े पाँच से पौने छः मिनट वाला सेकंड ग्रुप। इसमें फर्स्ट ग्रुप में साठ नंबर मिलेंगे और सेकंड ग्रुप के अड़तालीस नंबर। साथ में बीम लगाने के भी मार्क्स हैं। दस बीम लगाने पर आपको चालीस नंबर दिया जाएगा, नौ पर तैंतीस, आठ बीम लगाने पर सत्ताईस मार्क्स, सात पे इक्कीस और छः पे सोलह, यानी टोटल सौ नंबर का फिजिकल होगा। सौ नंबर के फिजिकल में अगर जीडी और ट्रेडमैन में जितने आप नंबर लेंगे वो आपके फाइनल मेरिट में काम आएगा। क्लर्क, नर्सिंग असिस्टेंट और टेक्निकल में कोई फिजिकल के मार्क्स नहीं दिए जाएंगे। फिजिकल जो क्वालिफाई करेंगे बच्चे उनको मेडिकल टेस्ट लिया जाएगा और मेडिकली जो फिट बच्चे होंगे उनको रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, common entrance examination. Written test की तैयारी के लिए आप हमारी एकेडमी ज्वाइन कर सकते हैं, Khunga Academy. तो ये दोस्तों वीडियो है मेरठ ARO की आगामी भर्ती के बारे में। थैंक यू, जय हिंद।